एक विधानसभा सीट जो सांसद का भी कर देती है फैसला, 10 लाख से ज्यादा वोटर बीजेपी का गढ़। लोकसभा सीट गाजियाबाद बनने के बाद से यहां सांसद के रूप में भाजपा के प्रत्याशी चुने जा रहे हैं। चुनाव जिताकर सांसद भेजने वाली गाजियाबाद सीट पर जीत में निर्णायक भूमिका साहिबाबाद विधानसभा की होती है, जो यूपी की सबसे बड़ी विधानसभा है। यहाँ के मतदाताओं की संख्या 10,33,314 है, इसलिए इस बार भी जीत की हैट्रिक लगा चुकी भाजपा के साथ सभी दलों का साहिबाबाद पर फोकस रहेगा। गाजियाबाद लोकसभा सीट में साहिबाबाद के साथ गाजियाबाद, मुरादनगर, लोनी विधानसभा सीट के साथ धौलाना विधानसभा क्षेत्र का आंशिक हिस्सा शामिल है। पिछले लोकसभा चुनाव में भाजपा के वीके सिंह को 9,44,503 वोट मिले थे। उन्होंने अपने निकटतम प्रतिद्वंदी सपा से पर्चा दाखिल करने वाले सुरेश बंसल को 5,01,500 वोट से हराया था। वीके सिंह को मिले मत में 36% हिस्सा साहिबाबाद विधानसभा के मतदाताओं का रहा था। साहिबाबाद से वीके सिंह को 3,39,122 वोट और सुरेश बंसल को 79,410 वोट मिले थे। अकेले इस सीट ने विजेता वीके सिंह को 2,59,712 वोट की निर्णायक बढ़त दिलाई थी। जीत के अंदर में बाकी सीट इतने मत भी नहीं जोड़ पाई थी। बढ़त के वोट की बात करें तो लगभग 52% मत साहिबाबाद विधानसभा सीट के शामिल थे। गाजियाबाद की बाकी 3 विधानसभा सीट मिलकर सिर्फ 48% मत जीत के अंदर में जोड़ पाई थी। वहीं धौलाना में वीके सिंह से ज्यादा सुरेश बंसल को वोट मिले थे। इसलिए रहता है सभी दलों का फोकस। लोकसभा सीट की पांचों विधानसभा में दूसरे नंबर पर लोनी है और इससे भी लगभग दोगुने के करीब मतदाता साहिबाबाद में है। लोनी में 5,17,604 मतदाता हैं, जबकि साहिबाबाद में इस बार सांसद चुनने के लिए 10,33,314 मतदाता वोट डाल सकेंगे। इतना ही नहीं, लोकसभा सीट पर कुल 29,02,231 मतदाताओं में से करीब 36% साहिबाबाद विधानसभा सीट के हैं। यही कारण है कि ये सीट जीत में निर्णायक बढ़त दिलाती है और 10 लाख से अधिक मतदाता होने के कारण प्रत्याशियों को यहां से ज्यादा वोट मिलने की उम्मीद रहती है।